हाई गाई स्वागत है आपका फिरीज ब्लॉब के इस यूटूब चैनल पर मैं विवेक एक बार फिर से आपको लेकर आया हूँ आप देख सकते हैं हमारे पीछे जो कि पिछले दिनों से मा गंगा उफान पर है इनमें जो है लगातार जलस्तर बढ़ रहा है तो हम लोग आय जी कि जो प्रशिद घ्ठ हैं उसके जस्ट विपरिद्ध सामें बैठे हुए हैं राज घ्र ब्रिज की तरफ मैं आपको राज घ्र ब्रिज भी थोड़ा दिखा देता हूं यह देख सकते हैं और नमो घ्र जो है हम लोग को हम लोग के ठीक विपरिद्ध सामें ठीक सामने तो इसलिए वहाँ पर प्रशासन जो है एंटर नहीं करने दे रहा है पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाया हुआ है आप देख सकते हैं यह राजगाट का ब्रीज दिखाई दे रहा है यहाँ भूमने आये तो यहाँ पर एक मित्र मिले भाई मिले जो कि यहीं के रहने वाले हैं आई इन से अब सभी का परिशे कराता हूँ यह आपका नाम क्या है जी भाई जी बता रहें कि खिडखिया घाट है तो क्या आप बता सकते हैं यह जो खिडखिया घाट है यह क्या ऐसे ही रहता था पहले भी या अब भी पिछले कुछ दिनों में जो है जी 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 इसमें राजहाट फिल के पास बैठावान इसे पानी कानन दे रहा हूं पहती घंगा आगा आप गंगा जी में उखनती लहरों को देख सकते हैं इस तरीके से सीडियों को चूंकर फिर से वापस लहरे जो हैं चली जा रही है कि इतना जुंदर मजा रहा है यहाँ पर कुछ लोग है जो सनान कर रहे हैं आप देख सकते हैं यह एक शोड़ा बाबू लोग यहाँ पर बैठे हुए बर्गत का विशाल ब्रिच यहाँ पर कितनी अच्छी जाया स्तुद्ध हवा औक्शीजन और यहाँ पर नहाते हुए लोग तुआ यह चलते हैं यहाँ पहले रास्ता हुआ करता था लोग यहाँ पर बाइक और फोर विलर लेकर आ जाया करते थे लेकिन यह पूरी तरीके से जलमग हो चुका है आप लोग देख सकते हैं यह ब्रिज के ठीक नीचे आप इदर से देख सकते हैं हाटो कसम पर दूरी तरीके से तूप चुका है यह दुआ उपता हुआ आपके जो है मौक्ष धाम जैसे पूरी तरीके से गंगा के तटी इलाके जो है जलमग हो चुके हैं आप देख सकते हैं यह जो रास्ता दिखाई दे रहा है यहां फोर विलर पाइक सभी आ जाते थे लेकिंगे यह रास्ता पूरी तरीके से जलमग हो चुका है यहां पर ना हो कभी गंगा की लखोग उचीरते हुए आगे बढ़ते हैं आज बिलकुल सब्सक्राइब है इन्हें बेंतजार है कि मागंगा का चलस्तर कब कम होगा और ये फिर से अपने पुराने दिन रखाद गंगाजी की लहरों कुछी इते हुए आगे बचते हुए सैलानी उपना अब दरेश्चे कोई इक बार फिर से दिखाने का पूरा है